समीक्षा करने का समय उनके पास नहीं है, इसलिए जनता परेशान है। और आज हम सब लोग जनता की ओर से जिलाधीश महोदय को इस बात के लिए चेतावनी देने के लिए आए हैं कि आपनी कानून व्यवस्था को ठीक करिए, अपराधियों को जेल के अंदर डालिए, और यदि आपने ये नहीं किया तो अब जनता सड़कों पर आने वाली है। और जब जनता सड़कों पर आती है तो अच्छे अच्छे शासन की नींव डोल जाती है। इसलिए आप सचेत होइए और जिस तरह से अपराध बढ़े हैं, जिस तरह से पूरे प्रदेश भर में शासन के नाम की कोई चीज नहीं रही है, किसी प्रकार की कोई शासन लेश मात्र दिखाई नहीं देता, हर जगह अराजकता का राज है, अराजकता सब जगह है। और ऐसी स्थिति में आम आदमी पिस रहा है। अभी तो एक साल भी पूरा नहीं हुआ अशोक जी, ये आपके शासन की बानगी देख लिया जनता ने, और आपको लोकसभा चुनाव में जिस तरह से करारा जवाब मिला है, आने वाले नगर परिषद के चुनाव में, आने वाले जिला परिषद के चुनाव में इससे भी डबल आपको जवाब जनता देने वाली है। इसलिए अपने आप को सुधारो, समय है आपके पास सुधारने के लिए, आपके पास शासन की चाबी है, आप उस शासन को ठीक करो और अपराधियों पर लगाम लगाओ, तब जनता मानेगी कि अब कोई शासन कर रहा है। नहीं तो लगता है कि इस प्रदेश में कोई शासन है ही नहीं, कोई प्रशासन है ही नहीं। इसलिए आज हम सब लोग एकत्रित हुए हैं और यदि हम चेतावनी देकर के जा रहे हैं, यदि ये ठीक नहीं हुआ तो आप पुनः जनता को लेकर के सड़कों पे उतरेंगे और आपके शासन की ईंट से ईंट बजाने का काम हम भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता करेंगे। आप सबको ये बात जन जन तक पहुंचानी है। बहुत बहुत धन्यवाद।
प्रदेश के वरिष्ठ नेता माननीय ओंकार सिंह जी, सांसद महोदय, विधायकगण, शहर के अध्यक्ष जी और कार्यकर्ता बंधुओं और बहनों, अभी आज सुबह मैंने अखबार में पढ़ा कि जोधपुर के शहर में एक गाड़ी से कुछ गुंडे लोग जा रहे थे, उन्होंने एक को टक्कर मारी, वो नौजवान वहां पर मर गया। दूसरे पर टक्कर मारी, वो घायल हुआ, उसका साथी उनके पीछे भागा, कार में से उतरकर उसको चाकू से घोंप दिया, पर आज तक उन अपराधियों को पकड़ा नहीं। पांच दिन पहले जोधपुर में कुछ फोटो अखबार में और मीडिया में आई कि लोग हथियार लहरा रहे हैं, डांस कर रहे हैं, पर अशोक गहलोत के उस शहर में उनकी विधानसभा में ऐसा हो रहा है। ये कानून व्यवस्था की स्थिति है। इकतीस सौ पचास अपराध महिलाओं के लिए हुए, दो हजार अपराध दलितों पर हुए, पर सरकार ने अधिकांश में कोई कार्रवाई नहीं की।
ये जो बेजोड़ जिसको सरकार माना था वो बिगड़ी सरकार बनी। अशोक गहलोत और सचिन पायलट की बिगड़ी जोड़ी, ये एक दूसरे को निपटाने में लगे हुए हैं। ये जिस तरह से एक दूसरे की कुर्सी को छीनने में लगे हुए हैं, इनको कानून व्यवस्था, जल व्यवस्था, बिजली व्यवस्था पर कोई समीक्षा करने की फुर्सत नहीं है। और यही एक कारण रहा कि चार महीने में समझ में आ गया था कि ये सरकार गड़बड़ है। उप मुख्यमंत्री और मुख्यमंत्री अपनी सीटों पर हारे, अशोक गहलोत अपनी विधानसभा पर हारे, अपने बूथ पर हार गए। इससे पता लगता है जनता को इनका सब कुछ समझ में आ गया। पर हम आज ज्ञापन देकर महामहिम राज्यपाल जी से निवेदन करते हैं, इन दोनों जो जोड़ी बिगड़ चुकी है इनको चेतावनी दें कि सरकार को संभालने की कोशिश करें, दिल्ली के दरबार में भोग देना बंद करें और जनता की कल्याण की व्यवस्थाओं में लगे। और नहीं तो राज्यपाल जी संविधान के तहत दी हुई धाराओं के अंतर्गत इनके विरुद्ध, राज्य सरकार के विरुद्ध कार्रवाई करें। आप सब अजमेर देहात और शहर की कार्यकर्ता यहाँ पर इकट्ठे हुए, मैं आपका आभार प्रकट करता हूँ, आपका अभिनंदन करता हूँ। धन्यवाद।
भारत माता की वंदे वंदे। आज पूरे राजस्थान प्रदेश भर में जो दो हज़ार अठारह में झूठ फरेब, जनता को बरगलाकर झूठे वादे कर कर जो भारतीय जनता पार्टी जो हमेशा विकास में विश्वास करती है, ऐसी जो विकास रूपी पार्टी को नजरअंदाज करके झूठ और फरेब से जनता को बरगला कर जिन्होंने सरकार बनाई राजस्थान में कांग्रेस की सरकार, जिन्होंने झूठे वादे किए, किसानों अन्नदाताओं को ठगा कि किसानों के संपूर्ण कर्जे माफ कर देंगे, एक रुपया कर्जा माफ नहीं किया। युवाओं के लिए कहा साढ़े तीन हजार रुपए बेरोजगारी भत्ता देंगे, एक पैसा नहीं दिया। आज पूरे देश में अराजकता फैल रखी है, प्रशासन नाम की कोई चीज नहीं है। मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री, सारा मंत्रिमंडल सारे निकम्मेपन और एक दूसरे की टांग खींचने में लगे हुए हैं। इसलिए आज पूरे प्रदेश भर में आज इस निकम्मी सरकार के खिलाफ ये जो प्रदर्शन हो रहा है, आज हमारे अजमेर या संभाग मुख्यालय में हमारे बीच में हमारे सबके अग्रज आदरणीय लखाव जी भाई साहब, आदरणीय श्री सोनगरा जी, हमारे जिलाध्यक्ष आदरणीय श्री बी पी सारस्वत जी, श्री एड़ा जी, श्री कालूलाल जी गुर्जर साहब, हमारे पूर्व मंत्री आदरणीय श्री देवनानी जी, पूर्व मंत्री बहन अनिता जी, शंकर सिंह जी, राम स्वरूप जी एम एल ए साहब और सभी पार्टी के वरिष्ठ नेतागण, सभी जनप्रतिनिधिगण आज यहाँ पधारे हैं। मेरा तो इतना ही कहना है, ये सरकारी सरकार का नमूना उसी टाइम पता लग गया था जब पार्लियामेंट का इलेक्शन था, जब पच्चीस छब्बीस अप्रैल को थानागाजी में एक घटना हुई थी, जघन्य कांड हुआ था। इस सरकार ने ऐसे जघन्य कांड को पार्लियामेंट के इलेक्शन थे उनतीस अप्रैल और छह मई को, तब तक ऊपर से मुख्यमंत्री जी ने उस जघन्य कांड को दबाया। इससे बड़ा पाप कोई हो नहीं सकता है, इससे ज्यादा हम सरकार से उम्मीद कर नहीं सकते। आज महिलाओं के ऊपर इतने अत्याचार हो रहे हैं, आज छोटी छोटी बच्चों के साथ ऐसा कोई दिन नहीं निकलता है जिस दिन महिलाओं के साथ अत्याचार नहीं हो रहे। ऐसी निकम्मी सरकार को आज अनुसूचित जाति जनजाति के ऊपर इतने अत्याचार हो रहे हैं जिनकी कोई हम गिन नहीं सकते हैं। मेरा तो यही कहना है, ये सरकार को अभी कह रहे थे शंकर सिंह जी के मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री लड़ रहे हैं, हमें इनकी लड़ाई में नहीं जाना है, इस निकम्मी सरकार को हटाना है। और इसके लिए कार्यकर्ता बंधु, हमें आज हम सावचेत कर रहे हैं उनको, यदि वो यदि ये जनता के प्रति जवाबदेह हो गए तो ठीक है, नहीं तो ईंट से ईंट बजाना है और इस सरकार को चलती करनी है। इसके लिए आज ये धरना प्रदर्शन और गवर्नर के नाम और मुख्यमंत्री जी के नाम ही देना तो सभी निकम्मों को, राज्यपाल जी को तो दे ही रहे, निकम्मी सरकार को भी तो जगाओ, उसको भी दो। आज इसके लिए हम अपन सब उपस्थित हुए, इतनी गर्मी में सब आप पधारे, आप सबका बहुत बहुत आभार। बहुत।
जब से राजस्थान में कांग्रेस की सरकार आई है, अशोक गहलोत मुख्यमंत्री बने, तब से राजस्थान में कानून व्यवस्था चौपट हो चुकी है। जितने भी अपराधी हैं खुले आम घूम रहे हैं और जो सज्जन व्यक्ति हैं वो अपने आप को बड़ा ही असुरक्षित अनुभव कर रहे हैं। यहाँ पर दलितों और महिलाओं पर विशेष रूप से पिछले आठ महीने में जो अत्याचार बढ़े हैं, यहाँ तक हज़ारों केस, तीन हज़ार से ज़्यादा केस दलितों पे हुए हैं, ढाई हज़ार से ज़्यादा केस बलात्कार इनके हुए हैं और इक्कीस हज़ार से केस विभिन्न प्रकारों के हुए हैं, लेकिन किसी प्रकार का कोई उस पर कानूनी कार्रवाई नहीं है। यहाँ तक पचास परसेंट केस ऐसे हैं जिन पे कार्रवाई नाम की केवल खाना पूर्ति हो रही है। इसलिए आज भारतीय जनता पार्टी ने यह सारे राजस्थान में धरना प्रदर्शन करके अशोक गहलोत को चेताया है, अब भी चेत जाओ, जनता आ रही है, नहीं संभाल सकते हो तो आप कुर्सी छोड़ो, क्योंकि आपका केवल सारा समय दिल्ली में बीत रहा है, अपनी कुर्सी बचाने में लग रहा है। यहाँ तक पहलू खां का मुद्दा है तो आप एस I T की गठन करके करते हो, और जब इसका घटना आती है जाटों का तो निश्चित रूप से आप किसी प्रकार का कोई कदम नहीं उठाते हो। इसलिए तुरंत चेत जाओ और आगे कार्रवाई करो।
महामहिम राज्यपाल जी के नाम हमने ज्ञापन दिया है। पूरे प्रदेश भर में जो ये जो प्रदेश की कांग्रेस की सरकार है, जो प्रशासन नाम की कोई चीज़ नहीं है, यहाँ अन्याय अत्याचार आम जनता पे, विशेष तौर से महिलाओं पर, अनुसूचित जाति जनजाति पर इतने रोज़ाना अत्याचार हो रहे हैं, अन्याय हो रहे हैं, छोटे छोटे बच्चों के साथ इस तरह की जो घटनाएं हो रही है, इससे ये प्रदेश की एक गरिमा और यहाँ का प्रदेश का मान सम्मान घट रहा है। सरकार नाम की कोई चीज़ नहीं है और ये मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री आपस में लड़ रहे हैं और जनता की कोई परवाह नहीं कर रहे हैं। इसलिए हमें इन सबको समय रहते गवर्नर साहब के नाम हमने ज्ञापन दिया है कि सरकार होश में आए और जनता के साथ जो अन्याय हो रहा है, अत्याचार हो रहा है, आए दिन चोरियां डकैती हो रही है महिलाओं के साथ, सभी अनुसूचित जाति जनजाति अभी सभी वर्ग के साथ जो अन्याय अत्याचार हो रहा है, उसी के ऊपर कैसे ये ठीक तरह से व्यवस्था करें, नहीं तो हम सब कार्यकर्ता जो पूरे प्रदेश भर में, चाहे जनप्रतिनिधि हो चाहे संगठन का कार्यकर्ता हो, हम सब मिलकर आज हमने ज्ञापन दिया है कि होश में आई है सरकार, और ये होश में नहीं आएगी तो फिर हम बड़े आंदोलन करेंगे, धरना देंगे और इस निकम्मी सरकार को हम चलती करेंगे। इसके लिए हमने आज ये ज्ञापन के द्वारा महामहिम राज्यपाल के नाम ज्ञापन दिया है। देखिए, हमने ये तो बर्खास्त तो अपने कर्मों से होनी जा रही है, परंतु जब तक ये गिरेगी नहीं, जाएगी नहीं, तब तक राजस्थान को खड्डे में डाल देगी। आम जनता हैरान और परेशान है और विशेष तौर से महिलाओं का सम्मान नहीं बचा है। इसलिए आज हमने ये ज्ञापन दिया है कि ये सरकार या तो जनहित के कार्य करें और जो प्रशासन नाम की कोई चीज़ नहीं है, सारा जो आज महिलाओं के साथ सबके साथ जो अत्याचार हो रहा है ये रुके, नहीं तो हम फिर इस सरकार को हम आगे।